बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज के वीडियो का टॉपिक है the metamorphosis. ये एक नोवेला है जो franz kafka ने लिखा। आज की वीडियो में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे franz kafka के Introduction को, इनकी ज़िंदगी के बारे में जानेंगे, फिर the metamorphosis के की फैक्ट्स देखेंगे, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात करेंगे, इसके करेक्टर्स, समरी, Themes, इन सारे पॉइंट्स को हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे ताकि अगर कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आप इजीली सॉल्व कर सकें। आज की वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपको इस नोवेला के notes भी मिल जाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो BSELN website पर चले जाएंगे, जहां से आपको ये notes मिल सकते हैं। तो चलिए franz kafka के Introduction से आज की वीडियो शुरू करते हैं। काफ्का 1883 में प्रेग में पैदा हुए, जो ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर का हिस्सा है और अभी इसे जेच रिपब्लिक कहते हैं। काफ्का मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे। इनकी फैमिली ज्यूइश थी। इनके दो भाई थे जो यंग एज में ही मर गए और इनकी तीन बहनें थीं। जर्मन यूनिवर्सिटी में इन्होंने लॉ पढ़ा और 1906 में लॉ की डिग्री हासिल की। काफ्का ने इंश्योरेंस कंपनी में काम किया, फिर वर्कर्स एक्सीडेंट इंश्योरेंस इंस्टीट्यूट में भी काम किया, लेकिन ये अपने काम को पसंद नहीं करते थे, अपनी जॉब को डिसलाइक करते थे। काफ्का को बहुत सारे हेल्थ इश्यूज भी रहे, जैसा कि ट्यूबरक्लोसिस, जिसकी वजह से काफ्का की डेथ हो गई। इनके फेमस वर्क्स की बात करें तो सबसे पहले है the metamorphosis, जिसको हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, फिर है the trial और फिर है the castle. इनके बहुत सारे रोमांटिक रिलेशनशिप्स थे, लेकिन इन्होंने अपनी ज़िंदगी में शादी नहीं की थी। 3 जून 1924 में काफ्का की ट्यूबरक्लोसिस की वजह से डेथ हो गई और तब इनकी उम्र 40 साल थी। इस वर्क के की फैक्ट्स की बात करें तो इसका टाइटल है the metamorphosis, ऑथर है franz kafka. 1912 में ये लिखा गया और 3 हफ्तों में ये लिखा गया। प्रेग में ये लिखा गया, 1915 में ये पब्लिश हुआ। ये एक नोवेला है और इसमें हमें एब्जर्डिज्म और एग्जिस्टेंशियलिज्म के एलिमेंट्स मिलते हैं। यानी हम देखेंगे कि किस तरह प्रोटैगोनिस्ट एलियनेटेड और मीनिंगलेस महसूस करता है, यानी बहुत अकेला महसूस करता है, उसे ज़िंदगी बहुत एब्जर्ड यानी बेतुकी सी लगती है। Setting की बात करें तो इसकी Setting रखी गई यूरोपियन सिटी के एक अननेम्ड अपार्टमेंट में। थर्ड पर्सन इसका पॉइंट ऑफ व्यू है। अगर इसके बैकग्राउंड की बात करें तो ये नोवेला काफ्का की पर्सनल स्ट्रगल्स को दिखाता है। काफ्का एलियनेटेड यानी खुद को तन्हा और अकेला महसूस करता था। काफ्का का अपने फादर के साथ रिलेशनशिप भी अच्छा नहीं था, जिसकी वजह से वो बहुत परेशान और उदास रहता था।
इसके अलावा हमें इसमें मॉडर्निज्म के एलिमेंट्स भी मिलते हैं। क्योंकि ये नॉवेला अर्ली ट्वेंटीथ सेंचुरी में लिखा गया जब वर्ल्ड वॉर वन हो रही थी। अगर इसके करेक्टर्स की बात करें तो सबसे पहले है Gregor Samsa. ये कहानी का मेन करेक्टर है, हार्ड वर्किंग है और एक ट्रैवलिंग सेल्समैन है जो अपनी फैमिली को सपोर्ट करता है। ग्रेगर बहुत ही रिस्पॉन्सिबल आदमी है, लेकिन इसे जॉब का बहुत बोझ महसूस होता था और ये अपनी जॉब की वजह से आइसोलेटेड महसूस करता था, यानी अकेला और तन्हा फील करता था। एक दिन ये सुबह उठता है और देखता है कि ये बहुत बड़े इंसेक्ट में तब्दील हो चुका है, यानी ये एक बहुत बड़ा कीड़ा बन गया है, कॉकरोच की तरह एक कीड़े मकोड़े में तब्दील हो गया है। वो अपनी इस न्यू आइडेंटिटी को एक्सेप्ट नहीं कर पाता, उसके घर वाले भी उससे अच्छा सलूक नहीं करते, उसके घर वालों का रवैया भी तब्दील हो जाता है, वो भी उसके साथ अच्छा सलूक नहीं करते, तो वो बहुत एलियनेटेड महसूस करता है। फिर है Grete Samsa. ये ग्रेगर की छोटी बहन है। ग्रेगर की ट्रांसफॉर्मेशन के बाद पहले पहले तो ये ग्रेगर का बहुत ख्याल रखती थी, उसे खाना देती थी, उसके कमरे की सफाई करती थी, लेकिन टाइम के साथ साथ ये अपनी इस जिम्मेदारी से थक जाती है और ग्रेगर के साथ अच्छा सलूक नहीं करती और कहती है कि अब हमें ग्रेगर से छुटकारा हासिल करना चाहिए, अब हमें इससे जान छुड़ानी चाहिए। फिर है मिस्टर सैमसा। ये ग्रेगर का फादर है, बहुत ही स्ट्रिक्ट है और अथॉरिटेटिव है। शुरू में तो ये ग्रेगर की इनकम पर ही डिपेंड कर रहा था, लेकिन जब ग्रेगर इंसेक्ट में तब्दील हो जाता है तो मिस्टर सैमसा उसे अच्छा नहीं समझते, बहुत अग्रेसिव हो जाते हैं और एक पॉइंट पर तो वो ग्रेगर पर अटैक भी करते हैं और बाद में वो खुद जॉब स्टार्ट कर लेते हैं ताकि अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सकें। तो चलिए अब समरी की तरफ बढ़ते हैं। Gregor Samsa जो कहानी का मरकज़ी किरदार है, प्रोटैगोनिस्ट है, यानी मेन करेक्टर है, ये एक ट्रैवलिंग सेल्समैन है। एक सुबह ये उठता है और देखता है कि ये एक इंसेक्ट में तब्दील हो चुका है और वो इंसेक्ट कॉकरोच की तरह है, यानी कॉकरोच की तरह ये एक कीड़े में तब्दील हो चुका है। वो रियलाइज़ करता है कि उसकी ट्रेन भी मिस हो चुकी है और अपनी स्ट्रेसफुल जॉब की वजह से बहुत परेशान हो जाता है। फिर वो अपनी नई बॉडी के साथ स्ट्रगल करता है, साइड चेंज करने की कोशिश करता है तो नहीं कर पाता क्योंकि वो एक इंसेक्ट में तब्दील हो चुका था और ना ही वो कम्युनिकेट कर पाता है, यानी बात भी नहीं कर पाता। ग्रेगर की मदर, फादर और सिस्टर तीनों परेशान हो जाते हैं कि अभी तक ग्रेगर बाहर क्यों नहीं आया और जॉब पर क्यों नहीं गया। वो दरवाज़ा नॉक करते हैं लेकिन ग्रेगर ना तो बोल सकता था और ना ही दरवाज़ा खोल सकता था।
फिर ग्रेगर का बॉस आता है जो कि चीफ क्लर्क था। वो ग्रेगर के घर आता है और उसे डांटता है कि वो बहुत लेट हो गया है और अगर ग्रेगर इसी तरह लेट होता रहा तो उसे जॉब से निकाल दिया जाएगा। बहुत मुश्किल और कोशिश के बाद ग्रेगर दरवाज़ा खोलता है और ख़ुद को एक्सप्लेन करने की कोशिश करता है, लेकिन कोई भी उसे अंडरस्टैंड नहीं करता, कोई भी उसकी बात नहीं सुनता, उसको समझता नहीं। सब उसकी अपीयरेंस देखकर शॉक्ड हो जाते हैं, वो परेशान हो जाते हैं कि ये एक इंसेक्ट में तब्दील हो चुका है और चीफ क्लर्क तो खौफ से भाग जाता है। ग्रेगर ये सब देखकर हर्ट होता है और वापस कमरे में चला जाता है। फिर ग्रेटे उसके लिए फ्रेश फूड लाती है, लेकिन ग्रेगर इसको पसंद नहीं करता क्योंकि वो इंसेक्ट में तब्दील हो चुका था, तो उसे ये इंसानों वाली खुराक अच्छी नहीं लगती। लेकिन फिर अगले दिन जब ग्रेटे रॉटिंग फूड लाती है, यानी ख़राब और बदबूदार खाना लाती है, तो ग्रेगर उसे बहुत पसंद करता है और उसे फ़ौरन से खा जाता है। फिर ग्रेगर सुनता है कि उसकी फैमिली मनी प्रॉब्लम्स को डिस्कस कर रही होती है, यानी ग्रेगर अब जॉब नहीं कर सकता था तो फैमिली में फाइनेंशियल इश्यूज हो रहे थे। ग्रेगर ये सुनकर बहुत उदास हो जाता है कि अब उसकी फैमिली को काम करना पड़ेगा क्योंकि वो उन्हें सपोर्ट नहीं कर सकता। अब आहिस्ता आहिस्ता ग्रेटे भी ग्रेगर का ख्याल नहीं रख रही थी, उसने भी ग्रेगर का ख्याल रखना छोड़ दिया था और इसी तरह एक महीना गुजर गया। फिर एक दिन जब ग्रेटे देखती है कि ग्रेगर कमरे से बाहर है तो वो बहुत डिस्टर्ब हो जाती है। अब आहिस्ता आहिस्ता ग्रेगर एज अ इंसेक्ट बहुत बड़ा हो रहा था, लेकिन ग्रेगर नहीं चाहता था कि फर्नीचर कमरे से निकाला जाए क्योंकि वो इसके थ्रू ह्यूमैनिटी से कनेक्टेड रहना चाहता था। ग्रेगर अपनी फेवरेट पिक्चर को कवर कर लेता है ताकि उसे रिमूव ना किया जाए और ये देखकर उसकी मदर बहुत परेशान हो जाती है और डर जाती है। फिर ग्रेगर का फादर घर आता है और उसे डाइनिंग रूम में देखता है। वो ग्रेगर की तरफ एक सेब फेंकता है, सेब ग्रेगर को जाकर लगता है और वह ज़ख्मी हो जाता है। ऐसे ही दिन गुजरते गए, उसकी फैमिली का बिहेवियर चेंज होने लगा, वो उससे बुरा सलूक करने लगे, उसे निगलेक्ट करने लगे। फिर ग्रेगर की फैमिली थोड़े पैसे कमाने के लिए तीन लॉजर्स रख लेते हैं, यानी तीन किरायादार रख लेते हैं। ग्रेगर को और ज़्यादा इग्नोर करने लगते हैं। एक रात ग्रेटे उन लॉजर्स के लिए वायलिन बजाती है। वायलिन एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है। वो सब मिलकर ये म्यूज़िक इंजॉय कर रहे होते हैं। ग्रेगर भी अपनी फैमिली के साथ कनेक्ट होने की कोशिश करता है, ख़ास तौर पर अपनी बहन ग्रेटे के साथ। वो म्यूज़िक सुनने के लिए कमरे से बाहर निकल आता है, लेकिन जैसे ही लॉजर्स उसे देखते हैं वो वहाँ से भाग जाते हैं और पे भी नहीं करते, यानी किराया भी नहीं देते। अब ग्रेगर की फैमिली उससे बहुत परेशान थी।
Grete अपने पेरेंट्स से कहती है कि जिसको इतनी देर से हम ग्रेगर समझ रहे थे वो ग्रेगर नहीं है, बल्कि एक इंसेक्ट है जिसने उनकी ज़िंदगी को तबाह कर दिया है। ग्रेगर ये सुन लेता है, बहुत हर्ट होता है, अपनी फैमिली की ये बातें और ये रवैया बर्दाश्त नहीं कर पाता और मर जाता है। क्योंकि ग्रेगर की इस कंडीशन ने उसे आइसोलेटेड कर दिया था, उसे तन्हा कर दिया था, अकेला कर दिया था। अगली सुबह सफाई और काम करने वाली को ग्रेगर की डेड बॉडी मिलती है। ग्रेगर की फैमिली उसकी डेथ की वजह से रिलीफ महसूस करती है, यानी हल्का महसूस करती है कि उनसे ये बोझ कम हुआ। वो सब अपने अपने काम से छुट्टी करते हैं और सब बाहर घूमने जाते हैं, खुशी से अपना फ्यूचर प्लान करते हैं। अगर हम इसके Themes की बात करें तो सबसे पहले है एलियनेशन एंड आइसोलेशन। ग्रेगर अपनी फैमिली से कट ऑफ था। पहले उसकी जॉब ने उसको फैमिली और फ्रेंड्स से दूर कर दिया था। इंसेक्ट में ट्रांसफॉर्म होने के बाद वो और ज़्यादा आइसोलेटेड हो जाता है, अपनी फैमिली का बिहेवियर भी बर्दाश्त नहीं कर पाता और इसी वजह से मर जाता है। फिर है the burden of responsibility. Gregor पे जिम्मेदारियों का बोझ भी था, उसे जॉब करनी थी, अपनी फैमिली को सपोर्ट करना था और इसी तरह वो एक स्ट्रेसफुल जॉब कर रहा था। ट्रांसफॉर्मेशन के बाद जब वो जॉब नहीं कर पाता तो यही रिस्पॉन्सिबिलिटी का बर्डन उसकी फैमिली पर आ जाता है, जिससे मज़ीद टेंशन और स्ट्रेस बढ़ता है। फिर है the absurdity of life. ये कहानी शो करती है कि लाइफ कितनी अनप्रडिक्टेबल है, बेतुकी सी है, बेसुरी सी है, इसका कोई मानी नहीं है। ये कहानी बताती है कि ज़िंदगी हमेशा कोई सेंस नहीं बनाती। फिर है डीह्यूमनाइजेशन। ग्रेगर का इंसेक्ट में तब्दील होना सिंबलाइज करता है डीह्यूमनाइजेशन को, कि किस तरह उसकी फैमिली उसे ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करती थी, उसे बर्डन समझती थी। जब ग्रेगर अपनी फैमिली को सपोर्ट नहीं कर पाता, उनके लिए यूज़फुल नहीं रहता, तो वो ह्यूमैनिटी खो देते हैं। फिर है फैमिली डायनामिक्स। इस नॉवेला में हमने ग्रेगर उसकी फैमिली में रिलेशनशिप देखा है कि जैसे जैसे ग्रेगर की सिचुएशन चेंज हो रही थी, उसकी फैमिली का बिहेवियर भी उसके साथ चेंज हो रहा था। ये स्टोरी हाईलाइट करती है कि समटाइम्स फैमिली मेम्बर्स भी एक दूसरे को सपोर्ट नहीं कर पाते, ख़ास तौर पर जब डिफ़िकल्ट चैलेंजेस आते हैं, जब मुश्किल टाइम आती है तो वो सपोर्ट नहीं कर पाते, एक दूसरे का साथ नहीं देते। व्यूअर्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो काइंडली इसको अपने फ्रेंड्स और क्लास में शेयर करें। ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।